हेलो एवरीवन, आज मैं आपको गर्मी में होने वाली आई एलर्जी या आंखों की खुजली और आंखों में जलन के बारे में जानकारी देने आया हूं और आप इससे कैसे छुटकारा पा सकते हैं ये भी मैं वीडियो में बताऊंगा। फ्रेंड्स, जब आपकी आंखों में पेड़ पौधों द्वारा जो पॉलेंस निकलते हैं या परागकण हवा के माध्यम से आपकी आंखों में चले जाते हैं, एवं धूल, धुआं, धूल मिट्टी या जो डीओ या परफ्यूम या पालतू जानवरों के डेंडर या डेड स्किन सेल्स भी एलर्जी के रूप में आंखों के अंदर एंटर करते हैं या प्रवेश करते हैं, जिससे आंखों में पाई जाने वाली मास्ट सेल्स एक्टिव हो जाती हैं और हिस्टामिन्स प्रोड्यूस करती हैं। आंख के अंदर जब एलर्जेंस गए और हिस्टामिन्स प्रोड्यूस हुए और जो रिएक्शन हुआ फाइट के कारण, उससे आंख लाल हो जाती है, खुजली होने लगती है, जलन शुरू हो जाती है। कभी-कभी खुजली ज़्यादा होने पर सूजन भी आ जाती है। फ्रेंड्स, आप ऐसा क्या करें कि आपको इस सीजनल एलर्जी से छुटकारा मिल सके? चलिए एक एक करके जानते हैं। आपको हमेशा घर से बाहर निकलते समय ब्लैक गॉगल अच्छी क्वालिटी का या काला चश्मा का इस्तेमाल करना है, जो कि अच्छी क्वालिटी का हो, अच्छा हो, जो आपको धूल से भी और यूवी प्रोटेक्शन भी करे, धूल धुएं से बचाए, पॉलन से आपकी सुरक्षा करे और एलर्जन जो आंख में जाते हैं हवा के द्वारा उनसे भी आपका बचाव हो सके। दूसरा है, आंखों में खुजली होने पर उन्हें रगड़ना नहीं है और ना ही डायरेक्ट पानी के छींटे आंख में देना है। और घर में फ्रिज में बर्फ जमा दें और बर्फ हाथों में या कपड़े में लपेटकर बर्फ की ठंडी सिकाई करें। दिन में तीन से चार बार पाँच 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 मिनट के लिए आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, तीसरा बचाव है कि आप मेडिकल स्टोर से over the counter artificial tears या लुब्रिकेंट ले लें, जैसे रिफ्रेश टीयर्स, सीसीएस या एड टीयर्स। यह आपको खुजली जलन में आराम देंगे और एलर्जन भी बार-बार आंखों में ज़्यादा देर तक आंखों में नहीं रुक पाएंगे। जो एलर्जन हवा के द्वारा गए हैं वो आंख में ज़्यादा देर नहीं रुक पाएंगे, फ्लश आउट हो जाएंगे। जो एलर्जी का कारण बनते हैं आपकी, एवं ज़्यादा खुजली और जलन होने पर आप ओलोपेटाडीन नामक आई ड्रॉप यूज़ कर सकते हैं। यदि यह प्रिजर्वेटिव फ्री मिले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जैसे ओलोपैट है, विनोलैप है, हिस्टाफ्री है, यह एंटी हिस्टामाइन ड्रॉप्स हैं जो आंखों में खुजली को कम करने में मदद करेंगे।
इसे दिन में दो से तीन बार एक एक बूंद करके डालें। उसके बाद लुब्रिकेंट डालें। चार पाँच दिन में यदि फिर भी आपको खुजली में आराम ना मिले तो अपने नज़दीकी eye doctor को दिखाकर सॉफ्ट स्टेरॉइड भी प्रिस्क्राइब करा लें, जिससे आपको और जल्दी आराम मिलेगा। यह स्टेरॉइड बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें, क्योंकि इनके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। अपने सोने के बिस्तरों पर या जिस बिस्तर पे आप लेटते हैं, उस पर अपने पालतू जानवरों को ना लेकर जाएँ। अपना तकिया, अपनी चादर जो है, वो समय समय पर बदलते रहें और खिड़कियों, दरवाज़ों को जब तेज़ धूल धुआँ उड़ता है, उस समय ना खोलें और कोशिश करें घर की गृहिणियाँ जो घर में फर्श पे झाड़ू लगाती हैं, वो गीले पोंछे का इस्तेमाल करें। जो डस्ट झाड़ू लगाते समय आंखों में चली जाती है, उससे भी एलर्जी महिलाओं में ज़्यादा हो जाती है। तो घर में जब ये सीज़न हवा धूल का आता है, पॉलेंस का आता है, उस समय आप गीले पोंछे का इस्तेमाल करें घर की साफ, फर्श की साफ सफाई के लिए। फ्रेंड्स, एलर्जी का एक कारण ये भी है कि ज़्यादातर मैंने कई घरों में देखा है कि आजकल रिफ़िल वाली ऑल आउट, गुड नाइट और इस तरह की जो लिक्विड आते हैं, वो मच्छर भगाने के लिए कुछ घरों में यूज़ नहीं होते हैं। और उसकी जगह पे कहीं पे कॉइल जिससे धुआं निकलता है या अगरबत्ती जो मच्छर भगाने के लिए मार्केट में उपलब्ध हैं, वो आप कृपया करके यूज़ ना करें जिससे धुआं प्रोड्यूस होता है, चाहे वो कॉइल के फार्म में हो या वो अगरबत्ती के फार्म में हो। आप बिजली के बोर्ड में जो ऑल आउट, गुड नाइट की रिफिल्स आती हैं या अदर कंपनी की, उनका इस्तेमाल करें। जो कॉयल और अगरबत्ती आप यूज़ करते हैं, जो धुआं उससे निकलता है, वो भी आंखों में एलर्जी का कारण बनता है। और आज के समय में तो हर घर में गैस का इंतज़ाम है ज़्यादातर घरों में, लेकिन कुछ गांव देहात में ऐसे घर परिवार भी हैं जिनको गैस की जो रोटी है वो पसंद नहीं आती है, उसका स्वाद पसंद नहीं आता है। तो कुछ ऐसे महान भाव हैं, घर के मुखिया हैं, वो कहते हैं कि भाई गांव देहात में चूल्हे की रोटी ही बनाना मुझे, मैं खाना नहीं खाऊंगा वरना। उनको अपनी जीभ का स्वाद अच्छा लगता है, लेकिन वो ये नहीं देखते हैं कि घर की जो महिलाएं खाना बना रही हैं उससे जो धुआं निकल रहा है वो आपके फेफड़ों में जाके क्रोनिक सीओपीडी या फेफड़ों की बीमारी पैदा कर रहा है। गर्मियों में जो धुआं आंख में जा रहा है उससे आंखों में एलर्जी हो जाती है।
लेकिन मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, जैसे जो भी पर्सन चूल्हे पे खाना बनवाते हैं या जो महिलाएं बनाती हैं, वो गैस का इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये जो धुआं है वो आंखों में तो एलर्जी बनाता ही है, साथ में जो धुआं आपके नाक के द्वारा आप सक करते हैं तो वो फेफड़ों को भी आपको नुकसान पहुंचाता है, जिससे आपको लंबे समय में सांस फूलने की बीमारी, कहीं आप कहीं जाते हैं थोड़ी देर एक दो किलोमीटर भी चल लिया तो सांस फूलने लगती है। तो इसके कई छोटे-छोटे कारण हैं, अगर इनको आप जान जाएंगे तो आप चूल्हे का खाना खाना बंद कर देंगे। थोड़े से स्वाद के लिए आप कृपया करके चूल्हा ना जलवाएं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो नीचे एक लाइक का बटन है, उसे प्रेस कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाले आई रिलेटेड वीडियोस आपको समय-समय पर मिलते रहें। Thank you very much friends.